हाई प्रेंट्स, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल, फिरसे मैं आपका सौकत करता हूँ, इस चैनल में आप स्टॉक का फंडमेंटल अनले से समझेंगे, इसको समझने के लिए हम अनलेटिक्सा यूज़ करेंगे, अगर आप इस चैनल के लिए नहीं हैं, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आने वादी वीडियो आपको मिलते रहें, चलिए वीडियो में आगे बरते हैं और अनलेशिस शुरू करते हैं, सबसे पहले लॉंग टर्म इन्वेस्मेंट का सबसे बड़ा फैदा वीडियो के आखिर में आपको मिलेगा, उससे पहले इस इस पी स्टॉक दस साल तक रखने का नहीं सोचते हो, तो उसको दस मिनिट के लिए रखना भी ना सोचें, यही कहता है फंडमेंट अनलेशिस, प्रॉफिट इन लॉस टे हम शुरू करते हैं, तो प्रॉफिट इन लॉस कंपनी का एक इंकम स्टेटमेंट है, इस से पता चल पिछले 10 सालों में कैसा परफॉर्म किया है, हर साल इतना प्रॉफिट बनाई है, यहां हम देख सकते हैं, कि कंपनी अपना सेल्स लगाता रहे हैं, एक लेविल से अपना बिजनस बनाया है, और 2020 में कुछ ज्यादा देखने को मिल रहा है, और आते हुए एकदम से 21 में, य सबसे ज्यादा, यानि सबसे कम सेल्स यहां पर बनाई हुए है, आगे हम समझते हैं, कि सेल्स और एक्सपेंस कि दिशावे जा रहा हैं, और अप्रेटिंग प्रॉफिट मार्जिन उसके उपर है या नीचे है, यह भी देखने की कोशिश करेंगे, तो जहां पर हम देख सक आगे बात नहीं मार्जिन सिर्फ 10% की बनी है, दोस्तों आपको आप यह मालूम हो गया है, कि मार्जिन क्या चीज है, अगर नहीं मालूम है, कोई बात नहीं है, आगे वाले स्लाइट में लोग देखते हैं, सेल loss में हमें क्या देखना है हमें पहले यह देखना एक एक दम से डिक्रीज हो रहा है। यानि इसका बिजनेस तब से नीचे परफार्म किया है इस साल में और दुबारा वो तेजी के साथ यानि 2022 और इस साल तक यानि तब से टॉप सेल्स बनाने यानि वैल्यू दिखाई दे रही है यानि वापस उसने कमबैक किया है यही खासियत होती है जो पुरानी और बहतरीन कमबैक करना उसको मालूम होता है तो उसने अपनी पूरी तरह से कोशिश करके वापस सबसे ज्यादा हायर सेल्स यहां पर नजर आ रही है यह साल कमपनी कितना अपना बिजनस को ग्रूट कर रही है यह हमें समझना होगा थाके आगे हम यही चीज़ देखने वाले हैं तो पिछले करिंट पिरिएड का सेल्स करने के बाद उसको डिवाइट करेंगे पिछले पिरिएड की सेल्स के साथ और मौल्लिप्लाइ करेंग पर हमको यहां पर मिला है 25% की growth तो यह positive number बता रहा है कि अगर यह positive number आता है तो यहनि इसकी sales growth हुई है negative number आएगा तो इसकी sales यहनि घटी है मतलब उस sales previous period से भी उससे ज्यादा कर नहीं पाया है तो बाटा किस दिशा में गया है सबसे पहले हम समझ लें कि हमारा target line क्या है 10% की target line है और बाटा इस target line को अचीव कर पाया है या नहीं पिछले 10 सालों में यह देखने को मिल रहा है कि शुरुआत में यहनि 12-30% तक उसने यहनि हलसार उसने sales growth की है लेकिन उसके बाद यहनि below 10 10% की है अपनी जो target है उस target से भी यहनि कम में देखने को मिल रहा है और यहां पे minus में भी नज़र आ रहा है और 2021 में minus 44% यहनि बहुत ही कम growth से भी बहुत ही कम नीची चला गया है और वापस उतनी ही तेजी से 40% यहनि सबसे ज्यादा अगर आप देख सकते हैं कि उसकी growth था समझते हैं कि इसले 10 सलों का एक average हम जब calculate करते हैं तो हमें देखने को मिल रहा है कि target 10% से एक तरफ नीचे की तरफ है और recently यहनि तक्रीम हम 39% की आज़ पास देखने को मिल रहा है कि चलते हैं और समझते हैं कि company कितना मुनाफ़ा बना रही है operating profit margin यह होता है यानि depreciation और taxes को छोड़ कि जो profit बनाई है company ने वो हमें measure करने को लेता है इससे पता चलता है कि competitor कितना percentage बना रहा है और इस company कितना बनाई है यहाँ पर उस calculation को समझने के लिए operating profit हमने sales के साथ divide किया फिर उसको multiply किया 100 से तो हमें पता चलता है operating profit margin मैंने example में 150 operating profit को 1000 के sales से मैंने divide किया और multiply किया 100 से और 15% की मुझे margin मिल गया है यही चीज हम देखेंगे बाटा किस तरीके से बनाया है आप देख सकते हैं कि 15% का अपका target है और बाटा ने यहीं operating profit margin में यहीं 15 के आसपास उसने बनाया है लेकिन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि 13, 12, 12% यहीं दो बार और एक बार 10% यहीं उससे यहीं टार्गेट से तकरिबन चार बार यहीं चार साल ऐसे हैं जो टा नीचे आया है और बागी सारे यहीं 15% के ऊपर है और 20 में आप देखने को मिल रहा है कि 28% का operating profit margin भी बनाया है और current period यह रख रहे हैं 22% जब हम यहाँ पर देख सकते हैं कि एक average जब हम calculate कर रहे हैं तो 10 साल का average यह बता रहा है कि 15 के ऊपर है और 5 साल का 18% से ऊपर नादर आ कर रहा है और current period यह अब देख सकते हैं 22% आगे हम discuss करते हैं reserves and borrowings रिजर्ब से होधा है कि company के पास कितना पैसा है और borrowings यह होती है कि company ने कितना उधार लिया है यह debt तो company शुरू के 10 सालों में अगर देखा जाया है sorry 10 साल शुरू के नहीं है पिछले 10 सालों में पिछले 10 सा इसने उतना कम किया भी नहीं है अगर आप देख सकते हैं company के पास 2019 तक कोई debt नहीं था इतनी अच्छी बात है यह चीज़ यह company debt free थी 2019 तक लेकिन 2020 आप जैसे जाते हैं कि करोना की period की वज़े थे हो सकता है company ने शायर यहां पर लिया है debt और यहां पर देख सकते हैं company अपन reserves बढ़ा रही है जिए अपकी debt कुछ में नहीं था लेकिन जैसे आप 2020 से 2022 तक अगर देखते हैं तो company ने the reserves से अगर compare करेंगे तो यहां पर ज्यादा debt बनाया है cash flow cash flow इसमें हम दू चीज़ों का measure करते है operating cash जो company ने business की त्रू यह अपने operations जो पाइसा बनाया और company में जो invest किया अपने resources यह अपने machinery को या फिर अपने assets को increase किया business के expansion के लिए वह हम यहां पर देखने के कोशिश करेंगे अगर यह एक operating cash जो है एक positive number होता है और cash from investing एक negative number होता है जो हम दोनों का add करते हैं उससे हमें अगर positive number मिलता है तो यह अच्छी बात है अगर उससे negative number मिलता है तो यह हमारे लिए ठीक नहीं है तो यह हम चेक कर रहे हैं तो यहां पर कोई भी ऐसी चीज नज़र नहीं आ रही है कि company का यानि negative number नज़र आ रहा है पिछले 10 सालों में तो आगे हम बढ़ते हैं और समझते है रिजो return of capital employed return on capital employed तो हमारा target line है 15% का तो company ने बहुत ही अच्छा शांदार performance यहां पे किया है यानि 15% की return on capital employed है तो company 38 37% यानि लगातार उसने बहुत अच्छा perform किया है लेकिन 2021 से यानि 15% के पुरी तरह से नीचे चला गया है यानि 0% और अभी current में हमें देखने को मिल रहा है कि 8% यह सबसे आखिर हमें हम पहुँच चुके हैं जो मैंने शुवात में कहा था कि long term investment का फाइदा क्या होगा तो यह देखते हैं कि long term investment की benefit इस company में 1716 का returns मिल सकता है यहां मैं अपना वीडियो अटम करता हूँ मैं उमिद करता हूँ आपके इस वीडियो को enjoy किया है और इससे बहुत सारे चीज़ें सीके होगी तो अभी तक आपने चैनल को subscribe करें तो please चैनल को subscribe करें और इस वीडियो को like करें और share भी करें सीको और सिकाऊ नमा स्टॉक मार्केट के साथ और अगर आपकी कोई specific कोई stock है तो please आप comment में बताएं ताकि मैं आपके लिए खास एक वीडियो लेकर आऊँगा और अगर आपके कोई questions है तो आप please comments में mention करें मैं उसका मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा thank you so much for watching this video मैं मिलता हूँ आपको आइडली वीडियो के साथ